तब इसके बाद वे सब जहा तहा चली गई सीताजी मन में सोच करने लगी कि एक महिना बीद जाने पर नीच राक्षस रावण मुझे मारेगा सीताजी हाथ जोड़ कर त्रिच्टा से बोली है माता तू मेरी विपत्ती की संगिनी है जल्दी कोई ऐसा उपाय कर जिससे मैं शरीर छोड़ सकूँ विरा असाम हो चला है अब यह सहा नहीं जाता काठ लाकर चिता बनाकर सजा दे हे माता फिर उसमें आग लगा दे हे सयानी तू मेरी प्रीती को सत्य कर दे रावण की शूल के समान दोहख देने वाली वानी कानों से कौन सुने सीता जी के वचन सुनकर त्रिज्टा ने चरण पकड़ कर उन्हें समझाया और प्रभू का प्रताप बल और सुयश सुनाया उसने कहा हे सुकुमारी सुनो रातरी के समय आग नहीं मिलेगी ऐसा कहकर वा अपने घर चली गई सीता जी, मन ही मन, कहने लगी क्या करू, विधाता ही विप्रीत हो गया न आग मिलेगी, न पीडा मिटेगी आकाश में अंगारे प्रकट दिखाई दे रही हैं पर प्रित्वी पर एक भी तारा नहीं आता चंद्रमा अगने मैं है, किंतु वह भी मानो मुझे हदभागिनी जानकर आग नहीं बरसाता हे अशोक व्रिक्ष, मेरी विंती सून मेरा शोक हर ले और अपना, अशोक, नाम सत्यकर तेरे नयने कोमल पत्ते अगनी के समान है अगनी दे, विरा रोग का अंत मत कर, अर्थात विरा रोग को बढ़ा कर सीमा तक न पहुचा सीता जी को विरा से परम व्याकुल देखकर वहक्षन हनुमान जी को कल्प के समान बीता झार प्राएंटी को एष सलिकिन गदाएंध यजाल देंट झाला लाग के समान पहलोगकर रोग के समान जी देखकर विरा विरा स्का है विराया किरएंटी मुशGब बीता विरा यह सिस्थ प Selectham